इस वेप टेकनलोजी कि फेलीच में अब आम बात करने जा रहा है, internet services के बारे में कौन-कौन से internet की services होती हैं उनके बारे हम लोग बात करते हैं तो चलो इसके बारे में हम लोग समझते हैं टो बेसिकलि internet services क्या होती चै tutor इफटे लिटा टू है और यहां पे server है यहां पे server है कुछ भी search करते हैं internet की मदद से internet की मदद से तो जो search करते है server तक जाता है server से जो data हमारे पास आता है तो इन सारे चीज़ों को ले आने ले जानने का काम internet services ही करती है तो categories जिसमें कुछ defined है जैसे कि communication service की category होती है जैसे कि जो mail send करते हैं जो mail हम receive करते हैं तो वो electronic mail के अंदर आ जाती है टेलनेट में क्या होता है कि जब हम एक computer से किसी दूसरे computer को control करना चाते हैं उस control करके उसे access करना चाते है तो आपे टेलनेट वगरे को use करते हैं तो यह सारी communication service के अंदर आपकी आ जाती है category फिर आपका आता है file transfer protocol ठीक है FTP जो होता है information retrieval services होता है यानि कि कुछ file हम retrieve करना चाते हैं कुछ file हम send करना चाते हैं server तक तो वहाँ पे हम जो internet services use करते हैं वो category आती है आपकी FTP बगर होती है कुछ web services जैसे होती allow exchange of information between application on the web ठीक है तो इनकी मदद से हम data का exchange करते हैं www क्या होता है आपका it offers a way to access document spread over the several servers over the internet कुछ hyper links वगर होती है जैसे कि google.com www.google.com करते हैं यानि कि एक web page है इसकी मदद से ही तो हम search करते हैं उसको service को access करते हैं ठीक है तो यह सारे चीज़े हम लोग करने के लिए इन सारे internet services का use करते हैं इनी के possibly एक website चलती है क्या होता है कि हम normally website को access करते हैं लेकिन पीछे की complexity तो अब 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 आप लोग समझ रहे होगे कि क्या होता है